कोटा से अपहरण की कहानी बनाकर गायब हुई शिवपुरी की छात्रा काव्या को इंदौर पुलिस ने ढूंढ निकाला। छात्रा इंदौर में ही अपनी सहेली के पास रह रही थी। देखिए रिपोर्ट।
खुद के अपहरण की साजिश कर स्कूल संचालक पिता से 30 लाख रुपए मांगने वाली नर्सिंग छात्रा और उसके दोस्त को इंदौर पुलिस ने खोज निकाला है। छात्रा काव्या ने दो दिन पहले ही खुड़ैल थाना क्षेत्र के देवगुराड़िया की शिवाजी वाटिका में किराए से कमरा लिया था। एडिशनल डीसीपी राजेश दंडोतिया ने मामले की पुष्टि करते हुए बताया कि इंदौर क्राइम ब्रांच और कोटा पुलिस लगातार इस मामले की पड़ताल में लगी हुई थी। छात्रा का अभी तक कोई सुराग नहीं मिला था। खुड़ैल थाना क्षेत्र में युवती और हर्षित के होने की सूचना मिली थी, जिसके बाद क्राइम ब्रांच मौके पर पहुँची। युवती ने खुलासा किया कि दोनों के पास रुपए नहीं थे और इस वजह से उन्होंने अपना काफी समय अमृतसर में ही बिताया।
एक सर मतलब युवती जो कोटा से गायब हुई थी वो पकड़ाई है।
एक किडनैपिंग का मामला रजिस्टर्ड हुआ था कोटा जिले में, जो विज्ञान शहर थाना है, वहाँ पर एक मामला रजिस्टर्ड हुआ था किडनैपिंग का। उस सिलसिले में कोटा की टीम यहाँ इंदौर पर आई थी और इंदौर में वरिष्ठ अधिकारियों से संपर्क किया गया, जिसमें क्राइम ब्रांच की दो टीमें लगाई गई थी उनके लिए। और उसमें किडनैपिंग में लगातार कोटा टीम के द्वारा यहाँ पर कार्रवाई की गई और यहाँ पर स्टे किया गया और इंदौर पुलिस के द्वारा उनको सहयोग दिया गया। इसमें सूचना के आधार पर एक व्यक्ति से पूछताछ करने के लिए कोटा पहले एक जो ब्रजेंद्र नाम के व्यक्ति को कोटा पुलिस पहले ले जा चुकी थी। फिर उसके बाद युवती जो लड़की थी, छात्रा छात्रा का अभी तक कोई सुराग नहीं मिला था। इसमें क्राइम ब्रांच और कोटा पुलिस लगातार प्रयास कर रही थी। इसी सूचना पर जो खुड़ैल थाना क्षेत्र के अंतर्गत देवगुराड़िया से आगे एक शिवाजी वाटिका है, वहाँ पर ऐसी सूचना मिली थी। सूचना मिलने पर वहाँ से एक इन दोनों को, एक हर्षित और एक जो लड़की है काव्या, उन दोनों को वहाँ से वहाँ से उनको दस्तयाब कर लिया गया है और कोटा पुलिस को सूचना दे दी गई है और कोटा पुलिस रवाना हो गई है और उनको दस्तयाब जो छात्र छात्राएं हैं उनको दे दिया जाए।
सर यहाँ से वो यहाँ से कहीं बाहर भी चली गई थी सर अमृतसर
सर ये पूरा षड्यंत्र क्यों रचा था इसने लड़की ने?
अभी इस तरह की बात चूँकि ऑलरेडी वो लोग आए हैं, अभी अभी कोटा पुलिस रवाना हो गई है।
वगैरह।
इसमें उनके द्वारा ये बताया गया है कि उन्होंने काफ़ी समय अपना अमृतसर में जो कि जो जो कि अपना गुरुद्वारा है वहाँ पर रहे हैं। पैसा इनके पास कम था तो इस वजह से वहाँ पर रहे थे। अभी फ़िलहाल इसमें चूँकि कोटा पुलिस इसमें इन्वेस्टिगेशन कर रही है और कोटा पुलिस के आने के बाद उनको हैंडओवर करने के बाद और इन्वेस्टिगेशन में जो तथ्य आएंगे उसके आधार पर वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
सर ये पूरा कार्य।
ये अभी फ़िलहाल इस तरह इसकी बात सामने नहीं आई है, चूँकि कोटा पुलिस की मदद के लिए इंदौर पुलिस की क्राइम ब्रांच को लगाया गया था। अभी फ़िलहाल इन्वेस्टिगेशन में उनके जो तथ्य आएंगे उसके आधार पर वैधानिक कार्रवाई वो उनके अनुसार की जाएगी।
बता दें कि युवती के गायब होने की आखिरी लोकेशन इंदौर के भोलाराम उस्ताद मार्ग की थी। इसके बाद से ही इंदौर पुलिस लगातार सर्चिंग कर रही थी। शिवपुरी की इस छात्रा का किडनैपिंग कांड खूब चर्चित हुआ। केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने इस पूरे मामले में मदद के लिए राजस्थान के सीएम से बात भी की थी, लेकिन उस समय तक सब हैरान रह गए जब ये खुलासा हुआ कि लड़की का किडनैप नहीं हुआ है, बल्कि उसने खुद ये साजिश रची थी। Bureau report, MP news, Indore.